आवाज़ द वॉइस की इस चर्चा में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे RSS चीफ mohan bhagwat के Muslim Outreach के बारे में। आ, कुछ दिनों पहले ही वो कुछ मुस्लिम बुद्धिजीवी यानी इंटेलेक्चुअल से मिले और उसके बाद अचानक आ, वो आ, दिल्ली के एक ऑल इंडिया इमाम काउंसिल की बैठक में गए और उसके बाद आ, वो एक मदरसे में भी गए। तो इसका आज पूरे दिन चर्चा रही है और इसको हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया में भी ये ट्रेंड कर रहा है। मेरे साथ मेरे सारे साथी यहाँ पर मौजूद हैं इस पे चर्चा करने के लिए। सबसे पहले हम जानेंगे कि फरीद साहब, आप बताइए क्या क्या प्रोग्राम हुआ, mohan bhagwat साहब कहाँ कहाँ गए और क्या रिएक्शंस आए इस पर।
आतिफ साहब, आज सुबह असल में जब सबकी आंख खुली थी तो पहली खबर जो थी वो एनआईए की छापों की थी और पूरा हिंदुस्तान उसी में इन्वॉल्व था। अचानक एक बड़ी खबर आती है कि mohan bhagwat जी कस्तूरबा गांधी मार्ग की मस्जिद पर पहुंचे हैं। उसका बैकग्राउंड ये था कि वहाँ के जो उमैर इलियासी साहब हैं, जो कि हेड हैं वहाँ की इमाम तंजीम के, उनके वालिद की बरसी थी जमील इलियासी साहब की, वो उसमें शिरकत करने के लिए आए थे और एक वो इस शिरकत के साथ एक बहुत बड़ा मैसेज भी गया था। तो वहाँ से एक मैसेज निकला था, ये खबर फैली पूरे में और हम लोगों सब ने उसको पिक किया। लेकिन इस खबर के हेडिंग पे रहते रहते दूसरी खबर ये आई कि mohan bhagwat साहब वहाँ से पुरानी दिल्ली के बहुत पुराने मदरसे में गए, तजवीदुल कुरान में। वहाँ पर उन्होंने जाने के बाद बच्चों से मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद उनको मशवरे दिए और उन्होंने बताया कि आप बच्चे, आप मुल्क का भविष्य हैं। तो अच्छे एडवाइस दी उन्होंने। एक ऐसे माहौल में जब मदरसों के ताल्लुक़ से, हुकूमत के ताल्लुक़ से और rss ताल्लुक़ से मुसलमानों में बहुत सारी गलतफहमियाँ हैं, उन गलत उन उस माहौल में mohan bhagwat का पहले किसी मस्जिद में जाना, उसके बाद मदरसे में जाना एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है। कहीं ना कहीं कम्युनिटी के लिए ये एक एतमाद को बहाल करेगा।
जी बिल्कुल है साहब, एक घंटे तक वो रहे वहाँ कस्तूरबा गांधी मार्ग में, तो काफ़ी बड़ा एक मतलब काफ़ी समय उन्होंने दिया और काफ़ी इम्पोर्टेंस दी है इस पूरी मीटिंग को। क्या कहेंगे आप?
देखिए, ये कदम इस मौके पर, जैसा कि अभी हमारे साथी ने भी बताया, ये पहल उनकी बहुत ही अहम है और आपस में मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान एतमाद पैदा करने का एक बहुत बड़ा वसीला बना है। बैनुल मज़ाहिब बातचीत का की बात बहुत ज़माने से होती रही है। अभी आपको याद होगा कि पिछले दिनों हम लोगों ने जमात इस्लामी के हेड जो थे उनसे बात की थी, उनसे इंटरव्यू किया था और ये था कि मुसलमान आज हिंदुस्तान में जिन मसाइल से दो चार है उनका हल क्या होना चाहिए, बातचीत आपस में क्यों नहीं होती।
जी।
उस वक्त जब एमरजेंसी लगी थी, उस, rss और जमात इस्लामी के लोग एक साथ कैद थे तो बातें होती थी, ये होता था कि भाई अब बाहर निकल के हम लोग एक दूसरे से गले मिलेंगे, हम लोग एक दूसरे के मसाइल समझेंगे, लेकिन फिर उसके बाद वो चीज़ें आगे बढ़ी नहीं।
जी। हम्म। जी।
हम लोगों ने मालूम किया था उनसे, तो उनका कहना ये था कि अगर वो बढ़ें तो हम पहल करने को तैयार हैं, हम क्या करें।
जी।
तो मैं ये समझता हूँ कि इस मौके पर जो पहल की है ख़ास तौर से, चाहे किसी के ज़रिए से हो, उससे पहले ये नहीं कहना चाहिए कि खाली उमैर इलियासी जो है एक इमाम है, इसमें शक नहीं है, उनके ज़रिए से हुई, उससे पहले भी वो मुलाकातें कर चुके हैं और सूफिया इकराम जो है उनसे मुलाकातें कर चुके हैं।
जी। हम्म। जी।
तो ये एक नया सिलसिला जो उन्होंने शुरू किया है, ये बहुत अहम और मुस्बत रोल है उनका।
जी। जी जी। आशा जी, आप बताएं कि वैसे तो mohan bhagwat साहब कई बयान दे चुके हैं, मुस्लिम को इंक्लूसिव उनके बयान आते रहे, लेकिन आज वो स्वयं अपने आप गए और एक मस्जिद के अंदर गए और फिर मदरसे के अंदर गए, तो ये जो उनका एक मूव है, इससे आपको लगता है कि जो लोग पीस लविंग है, जो कि प्लूरलिस्टिक सोसाइटी में विश्वास रखते हैं हिंदुस्तान में, उनको मजबूती मिलती है?
जी, जैसे बाकी साथियों ने अभी बताया, बहुत सारी गलत फहमियां हैं हिंदूज और muslims के दरमियान, तो उसको उसको किसी ना किसी को उसको एड्रेस करना पड़ेगा। तो mohan bhagwat साहब की ये जो पहल है, मस्जिद में जाना, वहाँ बात क्या की चाहे हमें वो मालूम नहीं है, और अच्छी बातें की होंगी, वो जो कि अंग्रेजी में कहते हैं कि ऑप्टिक्स ऑफ समथिंग, जो एक मस्जिद में जाना और मुस्लिम लोगों से बात करना मुद्दों पर, और एक स्कूल में जाना और बच्चों से बात करना जो कि देश का भविष्य है, और उनको ये बोलना कि आपकी आपकी जिम्मेदारी है, देश जो है ये आपकी जिम्मेदारी है और आपको आपको इसे आगे ले जाना है, ये अपने आप में एक बहुत ही दिल को छू छू लेने वाली बात है और एक बहुत पॉजिटिव फॉरवर्ड लुकिंग सोच का ये नतीजा हो सकता है।
हम्म। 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 जी। जी।
तो इनका जो दिखने में जो आया, ऑप्टिक जिसको कहते हैं, वो बहुत पॉजिटिव था और उससे काफ़ी गलत फहमियाँ कम से कम इमीडिएटली लगेगा कि नहीं ये हमारे खैर ख्वाह है, ये हमारे दुश्मन नहीं है, तो वो बात जो है वो ऑप्टिकली वो थोड़ी बहुत एड्रेस हो जाती है।
जी। हम्म। जी। जी। जी, ऑप्टिक्स की बात करें, हाशमी साहब आपसे जानना चाहेंगे, ऐसे में जब आज हम बात कर रहे हैं मदरसे के सर्वेज हो रहे हैं, वक्फ बोर्ड पर आ, लोगों को ऐसा लगने लगा है कि इस पर शिकंजा कसने लगा है और बहुत सारी चीज़ें हैं, ज्ञानव्यापी मस्जिद है, उस पर हालांकि उनके बयान भी आए हैं। आप इस मूव को जो आज rss चीफ ने की है, इसको आप इस इस पृष्ठभूमि में क्या कैसे देखते हैं?
पहले तो मैं दो दिन पीछे जाना चाहता हूँ, क्योंकि इससे पहले उन्होंने पांच मुस्लिम स्कॉलर से बातचीत करी थी, उसके बाद फिर ये दूसरे दिन, एक दिन के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ है।
हम्म। हम्म। जी।
और भागवत साहब पहले से भी शुएब इलियासी से मिलते रहे, उनके बीच में संपर्क है, तो कोई नई बात नहीं थी। लेकिन माहौल ऐसा है, उसमें एक नई बात निखर के आ जाती है कि जब ज्ञानवापी का मामला हो रहा हो, मदरसे का मामला हो रहा हो, अभी पीएफआई छापे चल चल रहे, उस बीच में जाना और उसके बाद समय देना और बातचीत करना, ये एक अहम बात है।
ये निश्चित है कि इसके कोई मायने ज़रूर हैं, इसलिए कि mohan bhagwat के पास इतना टाइम नहीं है कि वो मदरसे मदरसे और मस्जिद मस्जिद घूमना चाहेंगे।
जी।
इसके पीछे वो वक्त के साथ ही वो उभर के सामने आएगा कि इसके पीछे क्या है। जाहिर सी बात है कि उन उनकी जो पहल है वो मुसलमानों को करीब लाने की, जो भरोसा जीतना चाहते हैं वो भरोसा जीतना चाहते हैं। ऐसे वक्त में और ज़्यादा भरोसे की ज़रूरत है, जब मदरसे का मामला चल रहा हो, मस्जिद का मामला चल रहा हो, छापे चल रहे हों, तब एक मुसलमानों को लगता है कि सब हम चारों तरफ से बांधे जा रहे हैं या हमारे साथ कुछ हो रहा है।
हम्म।
उसमें एक ऐसा शख्स सामने आपके आता है जिसको कहा जाता है कि वो हिंदू का पैरोकार है। हालांकि कई और संगठन है, लेकिन ये बड़ा संगठन है जिसका पकड़ है हिंदू हिंदू समुदाय पे, तो इनकी कई बात असर डालती है। जाहिर सी बात है कि ऐसे माहौल में जब वो हमारे पास आ रहे हैं और कुछ बात ही मामूली सी बात हो रही है, हमारी खैरियत ही पूछ रहे हैं। हमें हम लोग अभी बात कर रहे थे कि अगर हमारा बॉस आकर के हमारे कंधे पे सिर्फ हाथ ही रख देता है तो उस दिन हम हमारा जो है हमारे जो दिन है वो लगता है कि आज मेरा बेहतर गया हमारे काम से या कुछ और ऐसे मतलब खुश हुआ, हम हम भी खुश हो अंदर से खुश हो जाते हैं। तो वैसे आदमी जिसको ले करके एक तस्वीर बनाई गई कि rss ऐसा संगठन है, मुस्लिम विरोधी संगठन है, वो आदमी उसका चीफ आकर के आपके मस्जिद में जा रहा है, मदरसे में जा रहा है, तो ये बड़ी बात है, अहम बात है।
जी। जी।
इस पे जो है मुसलमानों को भी आगे, जैसे ये बार बार मांग उठती रही है कि rss की तरफ से पहल हो रही है, अभी भी rss की तरफ से ही पहल है, मुसलमानों की तरफ से जिस तरह से पहल होनी चाहिए थी वो पहल नहीं है।
जी।
उम्मीद है कि इसके बाद जो पहल की ज़रूरत है वो पहल होगी।
जी।
नहीं, मेरे ख्याल में पहल तो हुई है दोनों तरफ से, लेकिन मेरे ख्याल में पहल तो दोनों तरफ से हुई है, लेकिन कंटिन्यू नहीं रही है।
ये जो
जैसे मौलाना अरशद मदनी मिले, महमूद मदनी मिले, अक्सर लीडर्स आके मिलते हैं, लेकिन वो कंटिन्यू नहीं हो पाता है। उसको इस सिलसिले को जारी रखना पड़ेगा आपको।
हाँ, तो ये ये जो जब वो मदनी साहब जा कर के मिलते थे, ये इस बार ये हुआ कि भागवत साहब खुद आए।
हाँ, तो अच्छी चीज़ है।
ये ये बड़ी बात है कि वो भी ऐसी जगह पे जब मदरसे को लेकर के जब बात हो रही है कि
हाँ, क्योंकि
जी।
आजकल वीडियो बहुत चल रहा है कि एक कोई पत्रकार, महिला पत्रकार है कि मैं देखिए मैं मदरसे में हूँ और ये मदरसे में बच्चे का बस्ता है, तो तुम्हारे बस्ते में क्या है? तो बोले मेरे मदरसे में पेंसिल है, मेरे मदरसे में किताब है। तो बोले कि देखिए इनके किताब मदरसे में बम नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि जब ऐसी जगह पर जा कर के वो आदमी और पूछ रहा है बच्चों से कि तुम्हारा भविष्य क्या है, तुम कैसे सोचते हो, देश का प्रधानमंत्री कौन है, तो इसका मतलब है कि वो वो भी समझते हैं कि हम जिस जगह पे जाते हैं वहाँ पे नॉर्मल पढ़ाई हो रही है और वो उससे उसका इम्तिहान ले रहे हैं, उसके भविष्य के बारे में सोच रहे हैं।
जी। हाँ। जी। जी। जी।
ये एक अलग तरह से पहल है और इसको एक अलग तरह से देखने की ज़रूरत है।
एक
असल में जो, जो
मैं हाँ, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो मदरसों पे सर्वे हो रहा है उसके बहुत सारी इंफॉर्मेशन, मिस इंफॉर्मेशन जो है वो पब्लिक डोमेन में है और सबसे हम जब पॉलिटिशियन या हम पत्रकार बात करते हैं तो हम बच्चों की मानसिकता जो है, बच्चे कैसे इफेक्ट होते हैं सबसे, ये हम बिल्कुल ध्यान में नहीं रखते।
आशा जी कुछ कहना चाह रही जी। हम्म।
देखिए मदरसों के बारे में बात हो रही है, बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं, उनको एक तरह से माहौल ऐसा बन रहा है कि शायद वो कुछ गलत कर रहे हैं, शायद वहाँ कुछ गड़बड़ हो रहा है। और ऐसी स्थिति में mohan bhagwat का वहाँ जाना और बच्चों से बात करना, उनको उनसे सामान्य तौर पे बात करना, ये आ, मेरे ख्याल से ये बहुत एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है टुवर्ड्स द चिल्ड्रन। और उन्होंने फोकस लाया कि ये बात बच्चों की है, ये सिर्फ ये नहीं है कि हम बड़े लोग पॉलिटिक्स कर रहे हैं, एक बच्चों की बात है और देश का जो भविष्य है उसकी बात हो रही है।
हम्म। जी।
देखिए इसमें
जी, वैसे वैसे कई मंचों
तो मैं
इसमें एक इसमें मैं
पर गए, एक मिनट एक मिनट में आपसे एक कई मंचों पर गए हैं mohan bhagwat साहब, और उन्होंने किताबों का विमोचन भी किया है, इफ्तिखार ख्वाजा साहब की किताब का विमोचन किया है। लेकिन अब ये जो उनकी बुद्धिजीवियों के साथ, मुस्लिम बुद्धिजीवियों के साथ जो बैठक हुई, इसके तुरंत बाद ये उनका आउटरीच करना, जिसको मुस्लिम आउटरीच कहा जा रहा है, इसके कुछ मायने देखते हैं आप?
देखिए हाजी साहब, जिन इंटेलेक्चुअल से उन्होंने बात की और ख़ुद rss के चीफ ने इस बात को जोर दिया है कि ये सिलसिला जो है ये एक एरिया तक लिमिटेड नहीं रहेगा। ये कोशिश जो शुरू की गई है ये एक आदमी की नहीं है। अगर हमने सोशल लेवल पे शुरू किया है तो एक कल्चर लेवल पर उसको ले जाना चाहिए, पॉलिटिकल लेवल पर ले जाना चाहिए। हर लेवल के ऊपर हर आदमी को इस कोशिश को शुरू करना पड़ेगा, तब जाके कोई चेंज आ सकती है। मतलब हमने पहल कर दी है, लेकिन ये नहीं है कि इसकी जिम्मेदारी हमारी है। जो मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स मिले हैं उन्होंने कहा है कि हम मुसलमानों की नुमाइंदगी का दावा नहीं कर रहे हैं, हम एक छोटा सा सेक्शन है। उसी तरह rss जो है वो हिंदुओं का पूरा नुमाइंदगी नहीं कर रही है वो। तो क्योंकि जब जब कोई बड़े फैसले लेते हैं, भागवत साहब भी जब मुसलमानों के मामले में कई बड़े फैसले सुनाए, कई राय ली, तो उनको भी तनकीद का सामना करना पड़ा उनके उनके अपने तबके के अंदर, हिंदुओं के अंदर। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो भी नुमाइंदा तंजीम नहीं है। तो उन्होंने बहुत सही कहा कि हमें हर ग्रुप को अपने अपने लेवल पे आके कोशिश करनी पड़ेगी। ये कोशिश हमने शुरू की है, हमने रास्ता दिखाया है, इसको सबको लेके आगे बढ़ना पड़ेगा हर लेवल के ऊपर, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे सोशल हो।
जी। मंजीत मंजीत आप बताइए कि जो आज mohan bhagwat साहब का जो एक इनिशिएटिव है मुस्लिम आउटरीच का, इससे जाहिर बात है जितने भी कट्टर, जिसको कहते हैं फ्रिंज ग्रुप्स हैं हिंदू के, जिसको कहते हैं हिंदुत्व ग्रुप्स जो हैं, वो कमज़ोर हो जाएंगे। क्या कहते हैं आप?
बहुत स्पष्ट संदेश जाएगा इससे कि जब सरसंघ चालक खुद, जो कि rss के बारे में भी बहुत सारी गलतफहमियां मुसलमानों के बीच में है, और ऐसे ही बहुत सारी मिस इंफॉर्मेशन, मैल इंफॉर्मेशन और डिस इंफॉर्मेशन मुसलमानों के बीच में rss को लेकर के और हिंदुओं के बीच में मुस्लिम मदरसों को खास तौर पे, जैसा हम पिछले कुछ महीनों में देख रहे हैं कि कई तरह के हिजाब को लेकर के बहुत सारा, कर्नाटक में बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट आया, हलाल को लेकर के आया, तो एक भरोसा जो है वो टूटा है लोगों के बीच में, टूट रहा है या कम हुआ है, उसको बहाल करने की दिशा में जब सरसंघ चालक खुद जा रहे हैं तो देश भर में फैले हुए जो हज़ारों शाखाएं हैं Rashtriya Swayamsevak Sangh की, उसके प्रचारक जो करीब 6000 प्रचारक हैं, और उनके जो आनुषंगिक संगठन है वो भी इस दिशा में काम करेंगे, जो छत्तीस आनुषंगिक संगठन है rss के वो भी इस दिशा में काम करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जाहिर है जो देश के जो पचहत्तर साल पे सरकार कह रही है, क्योंकि rss एक गैर राजनीतिक संगठन है, सांस्कृतिक और सामाजिक संगठन है, तो उनका काम ज़मीनी स्तर पर ज़्यादा होगा, इसमें प्रशासनिक भागीदारी शायद कम होगी, तो इसलिए ये ज़मीनी स्तर पर ज़्यादा काम होगा, इसका असर ज़्यादा देखने को मिलेगा।
जी।
तो जिस तरह की हम देख रहे हैं कि मदरसों में कई लोग कहते हैं बम रखा होगा, किसी ने कहा कि मदरसों को बम से उड़ा दो, ऐसे भी बयान आए हैं कल परसों में।
जी। हाँ। हम्म हम्म। जी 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 जी।
तो ऐसे से जो अविश्वास का माहौल पैदा हुआ है उसको
हाँ, और ये बहुत छोटी सा एक तबका है इन ग्रुप्स का, ये मुट्ठी भर इस तरह के लोग।
जाहिर है हाशिए का तबका है।
क्योंकि जो एक इंटेलेक्चुअल हमारे जो मिले थे अभी भागवत साहब से, उन्होंने एक, एक सही शेरवानी साहब हैं, उन्होंने कल मुझसे कहा कि आज तक हम rss को दूर से देखते रहे थे, दूसरी तरफ से देखते रहे थे, हमने पढ़ना और समझना दूर की बात, देखना पसंद नहीं किया था, लेकिन अब जब हम इस तरफ आए तो हमें बहुत सारी गलतफहमियाँ हमारी दूर हुई हैं।
जी। हम्म। जी।
तो ये चीज़ है कि कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है, मिलना बहुत ज़रूरी है, उससे बहुत सारी गलतफहमियाँ खुद ब खुद दूर हो जाएंगी।
हम्म। जी।
छोटी बातों पे जो झगड़े हो जा हो जाया करते रहे हैं दोनों समुदायों के बीच में, बहुत सारी छोटी बातों पे, बहुत सारे दंगे जो हुए हैं, हिंदू मुस्लिम दंगे जो कि दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से हुए हैं, लेकिन छोटी बातों पे हुए हैं।
हाँ। हम्म।
अगर ऐसे उपाय किए जाएंगे तो वो उन संघर्षों को रोका जा सकेगा जो देश की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है।
देखिए, साफ है कि जो एक परिकल्पना है, जो परिकल्पना है भारत की कि विश्व गुरु बनने की, वो तभी संभव होगी जब सबका साथ सबका विकास होगा। और आज rss चीफ mohan bhagwat ने सीधे संकेत दे दिए हैं, एक बहुत बड़ी पहल है उनकी। तृप्ति, आपसे जानना चाहेंगे कि एक बहुत बड़ी मूव की तरह से इसको देखा जा रहा है कि इंटरनेशनली इसका क्या असर होगा, पूरे विश्व में क्या असर होगा अगर rss चीफ कहीं जाते हैं, उसके मायने होते हैं, और अगर वो एक किसी मस्जिद में जाते हैं, मदरसे में जाते हैं, तो उसके पूरे दुनिया में उसकी चर्चा होती है। तो क्या लगता है आपको कि इसकी क्या मैसेजिंग होगी?
I think it will send the right message to the international community. बहुत बड़ी पहल लिखी है उन्होंने, जैसे मेरे सारे साथियों ने भी ये बात अपनी सामने रखी। और जो एक जैसे कुछ मैगजीन्स में कुछ साल पहले आया Modi the divider in chief, जो ऐसे बहुत बड़ी मैगजीन्स ने, इंटरनेशनल मैगजीन्स ने ऐसे कवर पे ऐसी स्टोरीज की, वो धारणा बदलेगी इंडिया के फेवर में, जो एक पोलराइजेशन का माहौल हो गया है। और जैसे आपने मदरसे की सर्वे की बात भी रखी, आपने एक ओपिनियन पीस भी लिखा है कुछ टाइम पहले, तो ये जो मदरसा है जहाँ लोगों को बेसिक तालीम दी जाती है, और अगर आ, कुछ स्टेट्स में, असम में और अलग जगह जैसे कुछ घुसपैठी आ गए और उसकी वजह से उन्होंने कहा कि इसका सर्वे होना ज़रूरी है, उस पर भी तरह तरह की राय बन रही है। आ, मुझे लगता है कि rss के चीफ, जैसे किसी ने कहा, he is the ultimate, he is seen as the ultimate you know representative of the Hindus, and and our Prime Minister himself has had his was pickled in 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 the Sangh culture. So उस हिसाब से अगर देखा जाए तो एक तरह से पॉलिटिकल मैसेज बहुत स्ट्रॉन्ग जाता है to the world that we are promoting syncretic culture, and that's all our website is also about, interestingly.
ji. Right.
तो कल्चरल एसिमिलेशन और कल्चरल यूनिटी का एक संदेश जाता है।
जी जी।
It it will boost confidence of foreigners in India.
right. Hashmi साहब, अब देखिए प्रधानमंत्री तो बात करते रहे हैं कि हम एकजुट होने की बात कही है उन्होंने, कई बार इस तरह के संदेश भी दिए हैं। आ, उन्होंने ये भी सुनिश्चित किया कि पार्टी में भी जो सबका साथ सबका विकास रहे और सबका विश्वास रहे। और अब rss चीफ भी जो हैं उन्होंने आउटरीच की है, तो अब आपको लगता है कि डबल जो एक इंजन जिसको कहते हैं, डबल इंजन हो गया है ये, और अब जो है हम देख सकते हैं कि एक एक मोमेंटम मिलेगा, जो एक ट्रस्ट डेफिसिट हो गया है उसको कम करेंगे, वो दूरियां जो हैं उनको कम किया जा सकेगा।
नहीं, हम लोग अभी तक जो भी बातचीत कर रहे हैं मुसलमानों के नज़रिए से बात कर रहे हैं, हम लोग दूसरे नज़रिए से बात नहीं कर रहे हैं।
जी।
इसका मैसेज उनके लिए भी है जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ बराबर बोलते रहे, आंदोलन करते रहे।
हम्म। जी।
और जब सबका साथ सबका विकास तो तभी होगा जब दोनों हाथ से ताली बजेगी।
जी।
तो अब मुसलमान अपने आप को अलग समझ रहा था, अब जो है जो लोग बोल लगातार बोल रहे थे मुसलमानों के ख़िलाफ़, mohan bhagwat के उस जगह पे जाने से, मस्जिद में जाने से और मदरसे में, दो ऐसे जो सिंबॉलिक हैं उसमें जाने से उसका उनको भी बहुत ज़्यादा संदेश पड़ेगा जो हमेशा मुसलमानों के ख़िलाफ़ सोचते रहते हैं या खुराफात करते रहते हैं।
जी। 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 जी।
छोटा सा तबका है लेकिन उसमें सारा देश इन्वॉल्व हो जाता है, हम सारे लोग उसमें इकट्ठे हो जाते हैं। तो इनके जाने से, और जैसा कि अभी तृप्ति जी कह रहे थे कि संघ से ही प्राइम मिनिस्टर आते हैं, तो यानी कि वो एक तरह से माने या ना माने लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से वो सरकार की भी नुमाइंदगी कर रहे हैं।
जी। जी जी।
अगर आप वैसे देखना चाहें तो वो उस आदमी, वो आदमी गया है जो जिसके अंडर में सरकार भी है, मतलब प्रधानमंत्री भी उसी संगठन से आते हैं जहाँ से वो हैं।
जी।
तो उसका जो है निश्चित ही है कि जो सबका साथ है सबका विकास है, वो ये जो मंत्र है वो यहाँ से शुरू होगा और सबको भरोसा जगेगा। और हम लोग जिस तरह से देखते हैं देश को कि हम लोग एकजुट होकर के काम करेंगे, हमने कहा था कि विदेशों पे क्या असर पड़ेगा, ये छोटी छोटी बातों पे जो है जो दूसरे देश के लोग हम पे कूद पड़ते हैं कि हम मुसलमानों के खिलाफ ये हो रहा है।
जी। जी। जी।
हाँ, छोटे छोटे देश बड़ी बड़ी बातें कहते हैं मुसलमानों को लेकर के, जबकि उनके यहाँ बहुत कुछ हो रहा है, उन सबके मुंह पे ताला लग जाएगा।
जी।
अफवाह कहा कि अफवाह अफवाह जो उड़ाने वाले में छोटे से हैं जो हमारी तस्वीर खराब करते हैं, लेकिन
जी, बिल्कुल बिल्कुल, अफवाहें जो हैं उस पर रोक लगी। आशा जी, आपसे जानना चाहेंगे कि mohan bhagwat साहब कहते रहे कि सबका डीएनए एक है। अब मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स की भी बात करें तो उसमें कुछ का ये मानना है कि उनको गवर्नमेंट के साथ इंगेज करना चाहिए। कुछ मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स हैं उनको मानना है कि rss के साथ उनको एंगेज करना चाहिए, बीजेपी के साथ एंगेज करना चाहिए, जो कि दुनिया की आज की तारीख में सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। आपको क्या लगता है कि muslims का ये जो एक टू प्रॉन्ज अप्रोच है ये कारगर साबित होगा?
मुझे लगता है कि टू प्रॉन्ग क्या थ्री प्रॉन्ग फोर प्रॉन्ग, जब भी कांटेक्ट की बात आए, मल्टी पॉइंट कांटेक्ट बहुत ही अच्छा होता है। आप जितना बातचीत करिएगा, जितनी कॉन्वर्सेशंस होंगी, उतने गलतफहमियां जो हैं वो दूर होंगी। तो ये एक अच्छी बात है। लेकिन सबसे जो आज का जो ये पूरा एपिसोड हुए हैं उसमें ये इम्पॉर्टेंट बात है जो मंजीत ने पहले बोला कि rss जो है वो बिल्कुल ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशंस है। वो ऊपर से हमें सिर्फ सर संचालक दिखते हैं because it's a very disciplined organisation, regimental organisation, तो बाकी लोग पीछे रहते हैं। लेकिन इनकी जो पहुंच है हर गांव में, हर शहर में, हर नुक्कड़ में, हर जगह है। और उसका वो जो परकुलेट होगा, जो आज हुआ दिल्ली में एक मदरसा में सर संचालक का जाना और बच्चों के साथ एक एक मकतब में, what you call, मदरसा में, मदरसा में जाके उनसे इंटरेक्शन करना और उनको ये कहना कि ये देश आपकी जिम्मेदारी है, आपको कल चलाना है देश, कितनी बड़ी बात है ये कहना।
मदरसा जी।
उसका असर जो है वो नीचे जाना शुरू होगा, इस संगठन में जाएगा। संगठन के जो छोटे छोटे लोग हैं, जो छोटे प्रचारक होते हैं, खंड, उनके कुछ और बहुत अजीब वोकैबुलरी होती है और ये ज़्यादा पब्लिक में आते नहीं, मीडिया में नहीं आते हैं, जो उनको जानते हैं वही जा, तो वो भी ये बात मानेंगे।
जी जी जी
सरसंचालक ने कहा तो वो सर आंखों पे है सब पे।
जी
इससे जो ग्राउंड पे है वो बहुत ज़्यादा माहौल बदलेगा। और मुझे लगता है कि आ, काफ़ी दिन के बाद शायद छुटपुट कोशिशें हो रही थी, लेकिन अब बहुत सीरियस एक अप्रोच हो रही है कि हिंदू और मुसलमान के बीच में जो है वो खाम खा के जो ये मिसअंडरस्टैंडिंग्स है ये निकल जाए और इंडिया बिकम्स वन।
बिल्कुल, हम पूरी आवाज़ द वॉइस टीम के लिए एक हम काफ़ी उत्साहित हैं, क्योंकि हमारे लिए एक बहुत बड़ी खबर है। हम समावेशी भारत की बात करते हैं, हम लोगों को जोड़ने की बात करते हैं, और आज जब rss चीफ ने एक Muslim Outreach किया है तो जाहिर बात है कि हम भी इस खबर को एक बहुत बड़े पैमाने पर देख रहे हैं और हम ये उम्मीद करते हैं कि ये जो rss चीफ की मूव रही है इसको हाथों हाथ ले लिया जाएगा और लोग इसका पूरा फ़ायदा उठाएंगे, चाहे वो हिंदू हो या वो मुसलमान हो। इस मौके को नहीं जाने देना चाहिए और इसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए लोगों के बीच में दूरियां कम करने के लिए। आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।